इस प्रश्न में देखिए टीन और लोहा का अनुपात दिया हुआ है वन और टू। टीन और लोहा का अनुपात वन और टू है देखिए, और दूसरे में है दो और तीन, दूसरे में दो और तीन है, और इसको तीन अनुपात चार में मिलाना है, है ना। मतलब तीन के जी इसका लेना है और चार के जी इसका लेना है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि तीन के जी अगर इसका लेते हैं तो दो एक तीन, तीन के जी में टीन कितना आ जाएगा, देखिए एक के जी आ जाएगा, क्योंकि तीन के जी का अनुपात दो और दो और एक तीन जोड़ दिया तो तीन के जी हो गया। तो इसका मतलब है कि तीन के जी में एक के जी तो टीन है और लोहा जो है वो दो के जी है, है ना। तो एक के जी टीन आ गया इसका तीन के जी में, और लोहा इसमें दो के जी आ गया, है ना। अब देखते हैं इसमें कितना टीन और लोहा है चार के जी में। अब तीन दो पाँच, यानी पाँच के जी में तो दो के जी देखिए टीन है, दो के जी टीन है, तो चार के जी में कितना होगा, तो दो गुना चार बटा पाँच इतना टीन होगा, मतलब आठ बटा पाँच। तो ये वन के जी टीन हो गया और आठ बटा पाँच के जी टीन हो गया, तो टोटल टीन कितना हो गया तेरह बटे पाँच। और लोहा देखिए क्या है, ये पहले वाले में लोहा दो के जी आ गया था, है ना, और इसमें लोहा कितना आएगा, तो सिमिलरली देखिए हम लोग लोहा के लिए सिमिलरली चार गुना तीन बटे पाँच करेंगे। क्यों ऐसे लिखेंगे, देखिए पाँच के जी में लोहा तीन के जी है, है ना, लोहा तीन के जी है ना, तो चार के जी में कितना होगा, चार के जी में हो जाएगा तीन बटा पाँच, एक के जी में तीन बटा पाँच, तो चार के जी में तीन बटा, पहले एक के जी का निकाल लीजिए, एक के जी में कितना होगा तीन बटा पाँच, तो चार के जी में कितना होगा तीन बटा पाँच गुना चार, यानी बारह बटा पाँच, तो बारह बटा पाँच हो गया। ये देखिए हमने लोहा ले लिया बारह बटा पाँच, तो दोनों लोहा को मिला दिया तो बाईस बटे पाँच आ गया, और दोनों टीन को मिला दिया तो तेरह बटे पाँच आ गया। तो अनुपात कितना हो गया तेरह बटे पाँच माइनस बाईस बटे पाँच, है ना। तो टीन और लोहा का अनुपात आ जाएगा तेरह अनुपात बाईस। क्लियर है।